जरा पहले ब्रिटेन में बढ़ते हिंदू फोबिया का चैप्टर खोल रहा हूं, जहां पहले सिलसिलेवार तरीके से हिंदू आबादी और मंदिरों पर हमला हुआ और फिर कट्टरपंथियों के दबाव में Sadhvi Rithambara को ब्रिटेन जाने से रोक दिया गया। और पहले मैं आपको बता दूं कि Sadhvi Rithambara हमारे साथ जुड़ गई हैं News Ki Pathshala में। आ, Sadhvi Rithambara जी, बहुत बहुत स्वागत आपका पाठशाला में। और मैं आपके पास आऊं, आपकी भावनाएं समझूं, देश भर का हिंदू आपसे आज सुनना चाहता है कि ये क्या हुआ, क्यों हुआ।
नमस्कार सुशांत जी।
लेकिन उसके पहले दो मिनट बस मुझे दीजिए, मैं जरा दर्शकों को एक बार खबर बता देता हूं कि क्या ब्रिटिश सरकार ने मुस्लिम कट्टरपंथियों के सामने हथियार डाल दिए। यह सवाल इसलिए क्योंकि पहले 28 अगस्त, फिर 6 सितंबर और फिर 18 सितंबर को Leicester में Hinduon पर हमला हुआ, मंदिर में तोड़फोड़ की गई और इसके बाद 20 सितंबर को बर्मिंघम में दुर्गा मंदिर पर पाकिस्तानी कट्टरपंथियों ने हमला कर दिया। इन हमले को रोकने के बदले ब्रिटिश सरकार ने Sadhvi Rithambara को ही ब्रिटेन जाने से रोक दिया। जो देश खुद को फ्री स्पीच का चैंपियन कहता है, वो पाकिस्तानी कट्टरपंथियों की धमकी की वजह से फ्री स्पीच को रोक रहा है। और ये सेक्युलर देश है, सो कॉल्ड सेक्युलर देश, वो उस भीड़ को नहीं रोक रहे जो मंदिर में हंगामा कर रहे हैं, जो वहां ऐसे गंदी इशारे कर रहे हैं, और जो एक साध्वी जा रही है उनको रोक रहे हैं। एक साध्वी को ब्रिटेन जाने से रोका जा रहा है और तो और Hinduon पर हमले हो रहे हैं, Hinduon को ही दबाया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है ये मैं आपको बहुत विस्तार से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले ब्रिटेन से मंदिरों पर हमले की जो तस्वीरें आई वो आपको देखनी चाहिए। ये तस्वीर ब्रिटेन के बर्मिंघम में स्मेथविक की है। 20 सितंबर को यहां दुर्गा मंदिर के बाहर अचानक से 200 से ज्यादा लोगों की भीड़ पहुंच गई। ये लोग एक हिंदू साध्वी के बर्मिंघम में दुर्गा मंदिर आने का विरोध कर रहे थे। मुसलमानों की भीड़ अल्लाह अकबर के नारे लगा रही थी। चेहरे पर मास्क लगाए ये भीड़ उग्र होती जा रही थी। मंदिर के बाहर जमा हुए लोग मरने मारने की धमकी दे रहे थे। इन्हीं में से कुछ लोग दीवार पर चढ़ गए और धार्मिक नारे लगा रहे थे। मंदिर के बाहर नारे लगा रहे ये लोग खुलेआम धमकी दे रहे थे कि तुम्हें यहां नहीं आने देंगे। इसी भीड़ में से एक व्यक्ति ने अपना वीडियो बनाया था जो सोशल मीडिया पर वायरल है। एक बार वो आपको धमकी सुनवा देता हूं।
You're not welcome in Birmingham. You're not welcome in Leicester. You're not welcome in Nottingham. You're not welcome anywhere in the UK. None of your speakers, anyone you're trying to call these hate speakers that come down, we're going to turn up for all of them. So stop organising this. We're here now, outside the Mandir. It's a peaceful protest. We're not causing no trouble.
अब सीधे आपको लिए चलता हूं Sadhvi Rithambara के पास। आ, Sadhvi Rithambara, क्या आप हमारे दर्शकों को थोड़ा समझा सकती हैं कि आपको क्या समझ में आया कि यह मामला इतना क्यों बढ़ा, आपका इतना विरोध क्यों हुआ, आपको जाने से क्यों रोका गया, आप चली जाती तो ऐसा क्या तूफान लाने वाली थी?
सुशांत जी, सबसे पहली बात तो यह है कि मेरा जो प्रवास था इंग्लैंड का, वो क्योंकि मैं अमेरिका के प्रवास में थी तो वहाँ मुझे कोविड हो गया था, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं एक महीने का प्रवास अमेरिका का ही कर पाऊंगी और इंग्लैंड का कार्यक्रम पाँच दिन का नहीं कर पाऊंगी क्योंकि मेरा हेल्थ इशू था। इसलिए हमने बहुत दिन पहले ही उस कार्यक्रम को पोस्टपोन कर दिया था कि हम अगली बार जब आएंगे तब वो प्रोग्राम करेंगे। उसके बावजूद जब मैं एलए से फ्लाइट पकड़ के भारत आ रही थी, जो कि मेरी एक फ्लाइट ट्रांजिट थी लंदन एयरपोर्ट से, तो लॉस एंजलिस से, ये मेरी आवाज मुझे लौट के आ रही है सुशांत जी, तो डिस्टर्ब हो रहा है।
अच्छा, मैं इसको ठीक कराने का प्रयास करता हूं, तब तक आप बोलिए।
तो मैं ये कह रही हूँ कि जब हम लॉस एंजलिस के एयरपोर्ट पे पहुंचे तब उन्होंने कहा आप लंदन से ट्रांजिट नहीं कर पाएंगी। तो हमने कहा कि कारण क्या है, तो कहते हैं कि ये कॉन्फिडेंशियल है, हमको बता नहीं सकते। तो हम उस दिन सारा दिन परेशान होते रहे। फिर अगले दिन हम जो है लॉस एंजलिस से न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क से भारत आए हैं। वहां हम जाने वाले नहीं थे, कार्यक्रम पहले ही पोस्टपोन हो गया था मेरे स्वास्थ्य की वजह से। जिस कार्यक्रम का वो विरोध कर रहे हैं वो तो पहले से ही पोस्टपोन था, उसके बाद हम वहां जा भी नहीं रहे, फिर मंदिरों के ऊपर आक्रमण करना, इसका अर्थ क्या है कि सीधे सीधे उनको सनातन के, के साथ नफरत है, वो हमारे आस्था के केंद्र बिंदु जो है उनको अपमानित कर रहे हैं। Sadhvi Rithambara तो एक बहाना बन गई कि मेरा एक कार्यक्रम था तो वो। दूसरी बात, उन्होंने पूरा वातावरण ऐसा बना दिया जैसे कि मैं कोई इतनी बड़ी आतंकवादी हूं कि उनके हीथ्रो एयरपोर्ट पे ट्रांजिट भी नहीं कर सकती, इतनी बड़ी आतंकवादी हूं मैं। और उसके लिए सरकार उनको स्वीकार करती है उनके इस दबाव को, और जो स्वयं आतंक फैला रहे हैं, हिंसा कर रहे हैं, सरकार से ही पैसा लेकर खाली बैठे सिर्फ सोशल मीडिया पर, और फिर इस तरह की हिंसक भीड़ बनकर मंदिरों पे आक्रमण कर रहे हैं, उनके दबाव में गवर्नमेंट है। ये, ये दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि सुशांत जी पैसा, पावर, और ये तो है ही है, सबसे बड़ी बात है जनसंख्या और वो वोट बैंक, वो तुष्टीकरण, वो सब कुछ वही जो हमने वर्षों वर्षों इस देश के अंदर, भारत के अंदर झेला है, वही दृश्य ब्रिटेन के अंदर है कि उस झूठ को उनके दिमागों में डाल दिया गया जो सिरे से नख से शिख तक झूठ है। अब उन, वो कहते हैं जी हम मुसलमानों के लिए नफरत रखते हैं, हम ईसाइयों के लिए नफरत रखते हैं। अब आप ये बताइए कि हम वो भारतीय, वो सनातनी हैं जो चींटी से लेके ब्रह्मा तक एक ही चेतना और आत्मा का दर्शन करने वाले, हम सब दीपों में एक ज्योत को देखने वाले लोग हैं।
हमने झेला है इस हिंसा को, आतंक को। श्री राम जन्मभूमि के आंदोलन से मैं जुड़ी रही हूँ सुशांत जी। अगर वो बैर है तो वो अलग बात है, वो तो मेरा अपना अधिकार था। 500 साल तक मेरे पुरखों ने अपने रक्त की अंजलियां दी उस स्थान के लिए, और बाद में हमने उस स्थान को कोर्ट की लंबी प्रक्रिया में,
नहीं, पर साध्वी जी मेरा तो मेरा तो एक तर्क ये है, साध्वी जी मेरा तर्क तो ये है कि थोड़ी देर के लिए एक परसेंट के लिए भी मान लें कि आप नफरत फैला रही हैं, आप वहां जो कार्यक्रम कर रही थी उससे नफरत फैल जाती, तो ये देखना प्रशासन का काम है ना भाई। ये वहां भीड़ थोड़ी तय करेगी और इसके लिए तुम मंदिर में चढ़कर झंडे थोड़े ही गिरा दोगे और इसके लिए अश्लील हरकतें थोड़ी करोगे और वहां पर Hinduon को टारगेट थोड़ी करोगे। ये करने के लिए वो जो उन्मादी भीड़ वहां घूम रही है ये उसका काम थोड़ी है। सरकार ने इसका मतलब सरेंडर कर दिया और इसका मतलब वहां हिंदू सेफ नहीं है फिर तो।
बिल्कुल हिंदू सेफ नहीं है, हिंदू का मान सम्मान जान सब कुछ खतरे में है। और आप देखो इतना भय का वातावरण, और मंदिरों में हम षड्यंत्र नहीं रचते हैं सुशांत जी। हम लोग मंदिरों में सिर्फ आराधना के लिए जाते हैं, श्री राम की कथा करते हैं, कृष्ण की कथा करते हैं, मंत्रों का जाप करते हैं। षड्यंत्र रचना, नफरत फैलाना ये हमारे रक्त में ही नहीं है। हम सौमनस्यता वाले, सौहार्द वाले, वसुधैव कुटुंबकम वाले लोग हैं, लेकिन हम ही मार खा रहे हैं और उसके पीछे भी सुशांत जी हम ही कारण हैं। हम हम स्वयं में अपने कारण ढूंढ रहे हैं, क्योंकि इतना बड़ा समाज होने के बाद भी इस तरह घर के अंदर भी और घर के बाहर भी अपमानित होना, ये ये हमारा कुछ तो तरीका गलत है ना। वो ये है कि हम संगठित नहीं हैं। वो वो पापी लोग, दुर्जन लोग हिंसा करके, पैसे के बल पर डरा कर ये सब करने में सफल हो रहे हैं, तो फिर सज्जनों को भी तो सशक्त होना होगा ना। अब आग तो हमारे दरवाजे पे नहीं, हमारे घरों के अंदर घुस गई है ये हिंसा की आग। इससे हम कब तक वो करेंगे? मुझे तो लगता है कि पूरे हिंदू समाज को अभी वहां ये लोग कहते हैं जी Hinduon के लिए हमें कुछ नहीं है, आरएसएस के लोग और बीजेपी के लोग यहाँ नहीं आ सकते। अरे मंदिरों में कोई पार्टी और संगठन के लोग नहीं जाते। मंदिर में जब कोई व्यक्ति जाता है भगवान का भक्त होकर जाता है, वो अपने आत्म कल्याण के लिए जाता है, अपने ईश्वर की आराधना करने जाता है। तो ये जिस तरह अंदर जहर भरा है भारत के उत्कर्ष को, समृद्धि को देखकर, वो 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 बाहर निकल कर आ रहा है।
नहीं नहीं, और आरएसएस बीजेपी के लोग जाएंगे नहीं जाएंगे ये तो वीजा देने वाली अथॉरिटी तय करेगी ना, कौन जाएगा नहीं जाएगा।
और वो उसके आगे प्रशासन, शासन दोनों जो है वो।
वहां एक एक वीजा सरकार देगी, दूसरी वीजा ये भीड़ देगी क्या जो वो तय करेगी कि कौन जाएगा नहीं जाएगा। और इसलिए क्योंकि आपकी आबादी बढ़ गई, आप वहां पिछले 21 सालों में मुस्लिम आबादी दोगुनी हो गई, 2001 में 15 लाख थी, अब 2022 में करीब 32 लाख हो गई, तो आप डिक्टेट करेंगे ये नहीं हो सकता। लेकिन मुझे ये बताइए, आप वहां अपने लोगों से बात कर रही होंगी, एक तो Hinduon की अभी स्थिति क्या है, क्या वो सेफ है अभी की स्थिति में, और वहां पर जो ये लोग विरोध कर रहे थे ये लोग कौन थे, इनको इनको डायरेक्शंस कहां से आए थे?
अब ये तो वहाँ की सरकार पता करेगी कि क्या है। हमारे लोगों से मेरी बातचीत हो रही थी, जिन पांच मन, चार मंदिरों में मेरा कार्यक्रम निश्चित था जो कि पोस्टपोन हो गया था पहले ही दस दिन से, उन मंदिरों का ये जो एक पंफलेट था जो छपा था, उन जगह पे इन्होंने आह्वान किया है कि सारे सारे मुसलमान वहां एकत्रित हो जाओ, हम वहां प्रदर्शन करेंगे। जब कार्यक्रम हो ही नहीं रहा और अगर आपको रितंभरा का विरोध करना है तो फिर कार्यक्रम तो हो ही नहीं रहा, तो आप मंदिरों के ऊपर क्यों आक्रमण कर रहे हैं? तो इसका मतलब आप सीधे सीधे सनातन धर्म को टारगेट बनाए हो। हमारे मंदिरों पर आपकी कुदृष्टि है, आपको सहन नहीं हो रहा क्योंकि आपने सह धर्म सीखा नहीं है। हम भारतीयों ने तो आक्रमणकारियों को भी अपने आंचल में समेट लेने की सामर्थ्य रखी है, और आप किसी पराये देश में हो और वहां होता क्या है कि हमारे लोग मेहनत करते हैं, टैक्स भरते हैं, और ये लोग काम धाम नहीं करते, सरकारी पैसे से पलते हैं और सोशल मीडिया का दुरुपयोग करके इस तरह का वितंडावाद, हिंसा वो रक्त में भरी है, वो निकल रहा है। और मैं सुशांत जी आपकी News Ki Pathshala से बहुत प्रभावित हूँ। आप बहुत बहुत सुंदर तरीके से विषयों को रखते हैं। मैं जितना महसूस करती हूँ कि हिंदू समाज बहुत आत्म, वो जहां भी जाता है तरक्की करता है, प्रगति करता है। और आपको पता होगा मैं वात्सल्य का कार्य करती हूँ सुशांत जी।
जी।
हम उन बच्चों को संभालते हैं जो कन्हैया की तरह देवकी की कोख से छूट गए थे और यशोदा की गोद में। और मेरे को ये सुन बताकर गौरव है कि जहां जहां भारतीय हैं वो अगर भारत भूमि को अपनी जन्म देने वाली देवकी मैया मानते हैं तो जिस भूमि पर वे हैं उस भूमि को अपनी यशोदा माँ मानकर उसका मान सम्मान जिम्मेदारी समझते हैं। ऐसे सज्जन समाज को आज अपनी जान के लिए, सम्मान के लिए गिड़गिड़ाना पड़े, ये कितना दुर्भाग्यपूर्ण है। इसका मतलब है कि दुर्जनों की शक्ति के सामने आप झुक जाएंगे, संख्या का बल है तो आप झुक जाएंगे। और लोकतंत्र में जनसंख्या ये तो एक टूल है और इसका उपयोग ये तथाकथित लोग करते हैं और इस तरह का वितंडावाद करते हैं।
साध्वी जी एक बात और बताइए, साध्वी जी एक बात और बताइए, आप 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 इससे पहले ब्रिटेन गई हैं?
अमेरिका के अंदर भी इन्होंने चाहा कि मेरे कार्यक्रम ना हो। जी जी सुशांत जी, तकरीबन 20 साल से मैं इंग्लैंड की यात्रा कर रही हूँ और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पार्लियामेंट में मेरे प्रवचन हुए हैं। वहां के सांसदों ने बैठकर वात्सल्य की सृष्टि के बारे में मुझसे सुना है, मुझे बड़े बड़े अवार्ड दिए हैं और मुझे कहा है कि आप वात्सल्य इंग्लैंड के अंदर कीजिए। आप कैसे कर लेती हैं कि बिना खून के रिश्तों के भी लोग परिवार बना के रह जाते हैं। तो मैंने कहा ये भारत की भूमि का प्रभाव है, इस वजह से ये असंभव संभव हो जाता है।
तो लेकिन 20 साल से ये सब तो कभी नहीं हुआ, हमने भी कभी नहीं देखा कि आपके साथ ऐसा व्यवहार हो, अब क्यों हो रहा है?
मैं कोई पहली बार ब्रिटेन नहीं गई थी और पूरा समाज चाहे
ये ये कोई टूल किट है क्या? ये भड़काने और आग लगाने की कोशिश है क्या?
कभी नहीं हुआ ये।
ये ऐसा ही है। ये तो ये जो आठ साल से भारत जिस तरफ जिस दिशा में जा रहा है, जो कि दिशा पहले से पकड़ लेनी चाहिए थी आजादी के बाद, ये उसका दर्द है सुशांत जी, उसकी पीड़ा है। ये ये वो षड्यंत्र हैं जो इस देश के अंदर अस्थिरता पैदा करना चाहते हैं और भारत की छवि को बाहर बिगाड़ना चाहते हैं। ये नहीं तो आज तक नहीं ऐसा हुआ। 25 वर्ष हो गए सुशांत जी, मैं सारे विश्व की यात्राएं करती हूँ। मेरी हिंदी को गोरे अमेरिकन समझ नहीं पाते, लेकिन मेरे भावों को समझ के प्रभावित होते हैं। मैं सबके बीच में जाती हूँ, आज तक ऐसा नहीं हुआ। लेकिन ये जो अभी हो रहा है ये आश्चर्य में डाल रहा है कि ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, इसके पीछे वजह क्या है। तो वो सीधा समझ में आ रहा है कि कुछ ऐसी ताकतें हैं जो भारत का उत्कर्ष नहीं देखना चाहती। लेकिन मैं भारतीय Hinduon से निवेदन करना चाहती हूँ कि प्रगति करना, तरक्की करना नहीं, वहां भी छुटपुट हुआ।
अभी तो आप एक महीने अमेरिका में भी रही, वहां भी तो ऐसा कुछ नहीं हुआ।
मैं एटलांटा गई तो वहां दस पंद्रह लोग बाहर आके तख्तियां लेके खड़े हो गए और उन्होंने फिर नेगोशिएशन करने की कोशिश की। आयोजकों को कहा कि हम प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, पर आप सुनने दो कि Sadhvi Rithambara बोलती क्या है। तो मैंने उनसे कहा कि हम कभी इनके धर्म स्थानों पे जाते हैं क्या? हमने कभी ये देखा, झांकने की कोशिश की क्या? हम श्री राम कथा करने आ रहे हैं, भगवान की कथा करने आ रहे हैं, या हम अपने धर्म की संस्कारों परंपरा की बात करने आ रहे हैं? फिर वहां पंद्रह बीस लोग आए, बाद में वो बीस बीस डॉलर अपनी कम्युनिटी से इकट्ठा कर रहे थे कि देखो हमने कैसे Sadhvi Rithambara का विरोध किया, हमें पैसा दो। और उसके बाद फिर दूसरा एक और कार्यक्रम था मेरा जिसमें इन्होंने ये करने की कोशिश की, पर अबाध गति से वहां पूरे कार्यक्रम हुए, बहुत सुंदर तरीके से लोगों ने मुझे सुना।
और वहां विरोध करने वाले कौन थे?
पर भारत के अंदर ये चर्चा थी कि वो ये वो वो मुझे उनके संगठनों के नाम याद नहीं है सुशांत जी, शायद अमेरिकन इंडियन मुस्लिम काउंसिल ऐसे कुछ नाम थे। उन्होंने कहा हमारे साथ छात्र भी हैं, वो बोले हिंदू भी Sadhvi Rithambara का विरोध कर रहे हैं। अब आप ये देखिए कि ये किस तरह का कैसे नैरेटिव सेट करते हैं। हजारों हजारों लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं सुशांत जी। मैं सवा महीने लगातार अमेरिका के प्रवास से और पच्चीस साल से मैं पूरे विश्व में यात्राएं करती हूँ, और ये जो इस बार हुआ है ये तो स्वयं आश्चर्य में डाल रहा है। और आप ये देखिए कि लॉस एंजलिस के एयरपोर्ट पे खड़ी मैं परेशान हो रही हूँ, हम ट्रांजिट नहीं कर सकते, इतने बड़े आतंकवादी हैं हम। और ये उनको समझा दिया गया और वो समझ गए, उनके आगे वो घुटने टेक दिए हैं। ऐसे हिंसकों के सामने तो क्या होगा ब्रिटेन का और क्या होगा किसी भी देश का, अगर इस तरह की हिंसक भीड़ के सामने शासन प्रशासन घुटने टेक देगा तो फिर क्या होगा? फिर तो ये आग सबको जलाएगी ना।
ये निरंकुश भीड़, ये जो सनातन के ऊपर आघात कर रही है, हिंदुओं को पूछ पूछ के, गाड़ियां रोक रोक के पूछ रहे हैं तेरा धर्म क्या है, और फिर उनके साथ उनके शरीर पर जो है आक्रमण किए जा रहे हैं। लोग बेचारे डर के मारे अपने बच्चों को बाहर भेजने से घबरा रहे हैं। ऐसा भय, ऐसा आतंक कैसे इसको सहन किया जाएगा?
सही बात।
कुछ तो किया जाएगा ना, चाहे वो वहां की सरकार हो या भारत की सरकार हो, सब सब मिलकर कुछ तो तय करेंगे। हम सुशांत जी हमेशा ये कहते हैं कि अगर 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 आपने
नहीं नहीं, मुझे तो लगता है साध्वी जी कि भारत की सरकार को इसको लेकर विरोध दर्ज कराना चाहिए कि भाई हमारे यहाँ साध्वी जो हैं उनका इतना सम्मान है और वो जा रही हैं, वीजा दिया गया है, तो फिर उनको वो जगह मिलनी चाहिए। सिर्फ कुछ लोगों की भीड़ जो है वो किसी देश को डिक्टेट कर रही है तो उस देश को अपने अंदर झांकने की जरूरत है। एक आखिरी प्रश्न आपसे पूछ रहा हूं, क्या आप दोबारा फिर जाएंगी इंग्लैंड?
<laughs> सुशांत जी मेरा समाज है, जहां भी मुझे बुलाएगा पुकारेगा मैं वहीं जाऊंगी, क्योंकि आज तक मैंने मनसा वाचा कर्मना, यानी वाणी से, कर्म से या इरादों से कुछ भी ऐसा खोटा हिडन एजेंडा नहीं रखा। हम जो है सबके सामने हैं, वात्सल्य बांटते हैं, प्रेम बांटते हैं, आत्मीयता रखते हैं। मेरे पालने में किस जात और धर्म का बच्चा आ गया वो मैं उसको हृदय से लगाती हूँ, ये बिना देखे सारा संसार जानता है। मेरा देशवासी, मेरा भारतीय, मेरा हिंदू जहां मुझे पुकारेगा मैं वहीं जाऊंगी। ये अबाध गति है सुशांत जी, कभी रुक नहीं सकती। चट्टान बीच में आती है तो नदी नहीं रुका करती, चट्टान से टकरा के और वेगवती होकर आगे बढ़ जाती है। क्योंकि हम जो बांट रहे हैं वो प्रेम, स्नेह, करुणा है। वसुधैव कुटुंबकम की भावना के साथ हम सारे विश्व में जाते हैं। और सुशांत जी, मैं गौरव से कह सकती हूँ कि अगर विश्व के किसी भी कोने में मैं पांच मिनट भी किसी सड़क पे खड़ी हो जाऊं तो पांच सात गाड़ियां तो रुक ही जाएंगी दीदी माँ को पहचान के, और उनकी भीगी हुई आंखें मेरा स्वागत करती हैं। तो कैसे रुक सकते हैं हम? और अगर इस तरह का डर, इस तरह के भय का वातावरण को हमने स्वीकार कर लिया तो बहुत मुश्किल होगा विश्व के लिए। इसलिए वैश्विक शांति के लिए, सौमनस्यता के लिए, सौहार्द के लिए सारी विश्व की सज्जन शक्तियों को एकत्रित होकर इस कट्टरवादी सोच का दमन करना होगा। और अगर हम ये नहीं कर पाए तो ये धरती रहने लायक नहीं रह जाएगी। इसीलिए करुणा तो चित्त में होनी चाहिए, पर वीरता के साथ इन परिस्थितियों का सामना करना होगा, नहीं तो फिर धैर्य तो हमने रखा ही है। सुशांत जी, आप तो स्वयं बताते हैं और सारा सारा संसार जानता है कि भारत ने झेला ही झेला है।
साध्वी जी, साध्वी जी एक एक छोटी सी बात, साध्वी जी एक छोटी सी बात पूछ रहा हूं, क्योंकि आप आप इतना लोगों से कनेक्ट करती हैं, खास तौर पर हिंदू धर्म के लिए बहुत कुछ करती हैं। एक एक ऐसा मोमेंट आ गया है इस वक्त लोगों की जिंदगी में कि हिंदू ये ये बेसिक स्वभाव है उसका कि वो हिंसक नहीं है, और बतौर हिंदू उसे इस बात का गर्व भी है कि हम हिंसक नहीं है, लेकिन बिना हिंसा किए अगर वो अपनी ताकत या अपनी एकता दिखाना चाहे तो कैसे दिखा सकता है ताकि ये कट्टरपंथी सोच हारे? इसका क्या तरीका हो सकता है बिना हिंसा के?
सुशांत जी, सबसे पहले तो जातिवाद, पार्टीवाद, भाषावाद और प्रांतवाद से ऊपर उठ जाना चाहिए। हमारी पहचान भारतीय है, बस इसके अतिरिक्त कुछ नहीं। इतना पर्याप्त होगा, हमें बहुत कुछ करने की जरूरत नहीं। जब हम अहंकारों के शिखर बनते हैं ना, तो हमारा, हम अकेले ही होते हैं। मंदिरों की राजनीति से ऊपर उठना चाहिए और मंदिरों का जो केंद्र है वो श्रद्धा का केंद्र तो हो, पर मंदिर शक्ति के केंद्र भी बने। हमें संगठित होना होगा, क्योंकि अगर हमने इस शक्ति को नहीं पहचाना तो हम शांति स्थापित नहीं कर पाएंगे। और मार खाना ये कोई बड़ी बहादुरी की बात नहीं है। हम अन्याय नहीं करते, लेकिन अन्याय सहन करना ये भी तो महापाप है जो हम करते हैं। और उसके कारण दूसरा अपनी सीमा लांघ के इस हद तक आ गया कि उसने हमारी आस्था के केंद्रों को ही टारगेट बना लिया। वो हमारे घर में आके आगजनी कर रहा है। इसीलिए अगर अन्याय करना बुरा होता है तो अन्याय सहना भी बुरा होता है। और डर के आगे जीत है सुशांत जी। समाज को एकत्रित होके, सत्य है हमारे पक्ष में, पर सत्य भी हार जाता है अगर सत्य जो है दुर्बलों के हाथ में होता है। इसीलिए सत्य के अनु-, अनुगामी हैं, पर सबल भी तो होना होगा। और सबलता बस इसमें है कि हम सबको संगठित होना होगा। इसलिए ये जो आरएसएस वाले, बीजेपी वालों के लिए हम विरोध कर रहे हैं, Hinduon का विरोध नहीं कर रहे, ये षड्यंत्र है, ये, ये विचित्र तरह के वाक्य हैं, इनसे ऊपर उठना चाहिए। और पूरे विश्व के मंदिरों में जितने भी मैनेजमेंट के लोग हैं उनका आपस में संपर्क होना, बातचीत होना। दूसरी बात यह है सुशांत जी, हिंदू समाज कोई राजनीतिक भागीदारी नहीं करता विश्व के अंदर, उसका ये दुष्परिणाम है। क्योंकि राजनीतिक लोग भी तो लोकतंत्र में तो लोगों को वोट चाहिए, और वो अगर किसी समाज के मिलते हैं तो वो उन्हीं की सुनेंगे। इसीलिए 40-40 साल हो गए जिन देशों में, वहां अपनी भी कोई भागीदारी होनी चाहिए। इसलिए राजनीतिक पकड़ होना जरूरी है और सामाजिक नीति को समझना ये लोक संग्रह है सुशांत जी। और लोक संग्रह अहंकारी नहीं कर पाते, विनम्र होना होगा, समझना होगा कि हमारी आने वाली संतानों को हम एक सुरक्षित वातावरण दें।
जी।
इसलिए जरूरी नहीं है आप, हमें बड़ा गौरव है सुशांत जी कि वहां अमेरिका के अंदर बड़ी-बड़ी कंपनियों के जो सीईओ हैं वो सब हिंदू हैं, लेकिन क्या वो अपने को हिंदू स्वीकार करते हैं? हम देखेंगे कि वहां फिर व्यक्ति जो है दाएं बाएं करना शुरू कर देता है। तो ये कितनी बड़ी आत्महीनता है। और जो समाज इतनी बड़ी आत्महीनता का शिकार होगा वो कैसे अपने आत्मसम्मान को बचा के रखेगा? इसलिए हम तो किसी दूसरे को क्या कहें, हम तो अपने ही समाज से निवेदन कर सकते हैं कि सब लोग सज्जनों का संगठित होना ये बहुत जरूरी है।
देखिए, आप बड़ी बात कह रही हैं और और देखिए जो आप आप कह रही थी साध्वी जी की साध्वी जी की एक एक आवाज बनना बहुत जरूरी होता है और उसके लिए एक एक साथ आवाज देना बहुत जरूरी होता है।
इसलिए भय दुर्जनों की दुर्जनता से नहीं होता, भय सज्जनों की निष्क्रियता से होता है।
लेकिन जो आप कह रही हैं ना कि लोगों के दिमाग में सिस्टमेटिकली ये भरा गया है कि अगर आप खुद की पहचान बतौर हिंदू बताते हैं तो आप सेक्युलर नहीं हैं। ये ये इस देश के पॉलिटिकल सिस्टम ने क्रिएट किया है साध्वी जी, और ये इतना भरा गया है खास करके एक वर्ग में कि वो इससे अभी भी निकल नहीं पा रहा। और इस ये ये सबसे बड़ी चुनौती मुझे लगती है जिस लड़ाई को लड़ना होगा खुद हिंदू को और इस देश के बाकी वर्गों को भी। इस पर कभी आप, आपसे अलग से चर्चा करूंगा। बहुत शुक्रिया आज आप पाठशाला में आई, बहुत बहुत धन्यवाद।
सुशांत जी, मैं आपकी आप जी जी धन्यवाद धन्यवाद।
जी जी बोल दीजिए, आप कुछ कह रही हैं बोल दीजिए।
नहीं, मैं मैं ये कह रही थी सुशांत जी के अगर धर्मनिरपेक्षता के प्रति इतनी हिंदू समाज को भक्ति है, सेक्युलर होने के प्रति इतनी भक्ति है, तो ये हिंदू समाज को याद रखना चाहिए कि जहां हिंदू समाज बहुसंख्यक होगा धर्मनिरपेक्षता वहीं बचेगी, नहीं तो ये नहीं बचने वाली। अगर इतनी भक्ति है, इतना सेक्युलर होने पर गौरव है, तो उसकी रक्षा के लिए ही कम से कम एक हो जाइए, क्योंकि बाकी तो ये सब सोचते ही नहीं है, वहां तो इस तरह की सोच है ही नहीं है। और दूसरी बात है सुशांत जी, अजीब बात कहूंगी, आपको भी हो सकता है अजीब लगे, जो अंदर भर गया ये विजातीय तत्व है, और जब हम बुरा विषैला भोजन कर लेते हैं ना, तो उसको बमन करके निकाल देना चाहिए। हिंदू समाज जागृति की ऐसी औषधि खाए ताकि ये जो ऊटपटांग भीतर भरा हुआ है उसका बमन हो जाए और हम अपनी संतानों के भविष्य को सुरक्षित कर लें। दुनिया से कहीं भी निकाले जाएंगे तो कहाँ आएंगे? अपनी मातृभूमि, उसकी रक्षा करना, उसकी संप्रभुता, उसकी अखंडता, उसकी एकात्मता, इसकी गारंटी कौन देगा? हिंदू समाज, उसका संगठित होना जरूरी है। इसलिए मैं आपके माध्यम से निवेदन करना चाहती हूँ कि जो जो जातिवाद है, जो पार्टीवाद है, जो भाषावाद है, जो प्रांतवाद है और जो सांप्रदायिक कि मैं इस भगवान के लिए, इस भगवान की भक्ति के लिए, इनसे ऊपर उठिए, राष्ट्रभक्ति कीजिए, भारत भूमि सर्वोपरि, उसका हित, ये जीवन का लक्ष्य बनना चाहिए। सारे समाधान हो जाएंगे सुशांत जी, समस्या बड़ी नहीं होती, समाधान बड़ा होता है।
जी साध्वी जी,
मैं यही आपके माध्यम से निवेदन करना चाहती हूँ और आपकी News Ki Pathshala के लिए आपको बहुत बहुत साधुवाद देती हूँ सुशांत जी।
बहुत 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 धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।